अगर बीबीसी का जहां ये documentary बनी उसका मुख्यालय हिंदुस्तान में कहीं होता तो ईडी, मान लो ईडी बिजी है तो सीबीआई, सीबीआई बिजी है तो इनकम टैक्स, इनकम टैक्स बिजी है तो एसएफआईओ, एसएफआईओ बिजी है तो डीआरआई, डीआरआई बिजी है तो लोकल पुलिस, लोकल पुलिस भी मान लो बिजी है तो ट्रोल आर्मी। पर अनफॉर्चुनेटली फॉर मोदी गवर्नमेंट आंखें बंद करने से सच्चाई नहीं छुप।
नमस्कार, SPN9NEWS देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं मानसी जायसवाल। bbc documentary तो आपको याद ही होगी, TheModiQuestion। बीबीसी की documentary जब से रिलीज हुई तब से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सवालों के घेरे में घिरते हुए नजर आ रहे हैं। गुजरात दंगों में आखिरकार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की का क्या रोल था, उसको लेकर के सवालिया निशान खड़े किए जा रहे हैं। दरअसल मुख्यमंत्री 2002 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थे, लेकिन आखिरकार क्यों उनकी तरफ से कोई भी एक्शन नहीं लिया गया और क्या वाकई दंगे भड़काने में जिस तरीके से आ, कोई भी एक्शन उनका उन, उनकी तरफ से नहीं लिया गया, उनके सीधे तौर पर सवालिया निशान खड़े किए गए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर। ये पूछा जा रहा है कि आप मुख्यमंत्री के तौर पर गुजरात दंगों के समय क्या कर रहे थे, आखिरकार आपने कोई एक्शन क्यों नहीं लिया। सीधे तौर पर मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री रहते हुए जो नरेंद्र मोदी पर सवालिया निशान खड़े किए जा रहे हैं, जिम्मेदार गुजरात दंगों के लिए उनको बताया जा रहा है। बीबीसी की documentary को लेकर के अब कहा जा रहा है कि जब से उनकी उनकी documentary रिलीज हुई है तब से तमाम सोशल मीडिया पर उसको बैन कर दिया गया केंद्र सरकार की तरफ से। आप देखिए किस तरीके से यहाँ पर तानाशाही की राजनीति करके लोगों को उस documentary को देखने से रोका गया, लेकिन उसके बावजूद तमाम जेएनयू के स्टूडेंट्स, दिल्ली यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स उस documentary को देखने के लिए गए। स्क्रीनिंग हुई बाकायदा यूनिवर्सिटी में और वहाँ पर जो है बीबीसी की documentary को देखा गया। छात्रों की तरफ से जो बयान सामने आए वो काफ़ी जो है डराने वाले थे। उनका साफ तौर पर कहना था कि गुजरात दंगों को लेकर के यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की पोल खुलती हुई नजर आ रही है। कई राज यहाँ पर खुले हैं बीबीसी की documentary को में, और बीबीसी की documentary काफ़ी विश्वसनीयता के साथ दिखाई गई है, काफ़ी ज़्यादा सबूतों के साथ यहाँ पर दिखाई गई है और यही वजह है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहाँ पर डरे हुए से, घबराए हुए से नजर आते हैं। अब क्या बीबीसी का दफ्तर यहाँ पर जो है बंद हो जाएगा? क्योंकि ये बात इसलिए उठ रही है क्योंकि लगातार जब documentary रिलीज की गई तो बीबीसी के दफ्तर ईडी पहुंची थी, सीबीआई पहुंची थी। शिकंजा ईडी सीबीआई का कसने की कोशिश की केंद्र सरकार की तरफ से ताकि बीबीसी जो है वो डर जाए। आपको बता दें, बीबीसी की documentary जो है वो जब से रिलीज हुई है तब से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सवालों के घेरे में घिरे हुए हैं और उनसे लगातार सवाल किया जा रहा है कि आखिरकार ऐसी क्या सच्चाई है गुजरात दंगों को लेकर के, जिसको लेकर के बीबीसी की documentary TheModiQuestion किसी को देखने नहीं दिया जा रहा है। आखिरकार आपने तमाम सोशल मीडिया से उस documentary को बैन क्यों किया?
अगर बीबीसी का जहां ये documentary बनी उसका मुख्यालय हिंदुस्तान में कहीं होता तो ईडी, मान लो ईडी बिजी है तो सीबीआई, सीबीआई बिजी है तो इनकम टैक्स, इनकम टैक्स बिजी है तो एसएफआईओ, एसएफआईओ बिजी है तो डीआरआई, डीआरआई बिजी है तो लोकल पुलिस, लोकल पुलिस भी मान लो बिजी है तो ट्रोल आर्मी। पर अनफॉर्चुनेटली फॉर मोदी गवर्नमेंट, आंखें बंद करने से सच्चाई नहीं छुप सकती। आप इन चीजों को बंद कर दोगे उससे सच्चाई छुप जाएगी क्या? I, we would like to remind Honorable Prime Minister of our country that आपको वाजपेयी जी ने क्या कहा था मोदी जी, ऐसे ही प्रेस वार्ता थी, आपके राइट हैंड साइड, वाजपेयी जी के राइट हैंड साइड में आप बैठे हुए थे, उन्होंने कहा राजधर्म निभाओ, राजधर्म। कौन से राजधर्म के लिए बोला? वही राजधर्म वो बीबीसी की documentary दिखा रही है जो आपने नहीं निभाया था, जो आपको भारत के प्रधानमंत्री उस समय के उन्होंने चेताया था, जिनको आप रोज भूलने का, भुलाने का, उनकी नीतियों को, उनकी, उनके व्यक्तित्व को छोटा करने का प्रयास करते हो, उन्होंने आपको कहा था, वो आप ही के पार्टी के थे कि राजधर्म निभाओ। और ब्लॉक इन इंडिया से आपको क्या लगता है सच्चाई छुप जाएगी? सच्चाई नहीं छुपेगी। ये इस तरह के हथकंडे, इस तरह का एक्शन ये लोगों में विश्वास दिलाता है कि वो जो दिखा रहे हैं वो सही है, वरना आपको ये करने की कहां जरूरत पड़ी थी। थोड़े दिन बाद हो सकता है कि और भी इस तरह का, और हमने पूर्व में भी देखा कि इस तरह के काम मोदी सरकार ने किए हैं। वो वर्ल्ड हंगर इंडेक्स में हमारी रैंकिंग खराब आई, हम नहीं मानते। प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में हमारी रैंकिंग खराब आई, हम नहीं मानते। दुनिया में सबसे ज्यादा गरीब हमारे देश में है, यूएनडीपी और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की रिपोर्ट के अनुसार, हम नहीं मानते। कोई भी आप सवाल पूछ लो, हम नहीं मानते। आपके मानने से सवाल खत्म नहीं होगा, सवाल तो एज इट इज वहीं पर है। तो इस स्कीम्स को, इस चीज को आपने ब्लॉक करके प्रूव कर दिया कि जो वो बोल रहे हैं वो सही है, उसमें सत्यता है।
ये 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 आपका एक्शन इसको दिखा रहा, आपके मन में घबराहट है। अगर आपके मन में सच्चाई होती तो आप इस इस तरह की इस तरह का रिएक्शन नहीं करते।
ये सवाल लगातार बना हुआ है। तो क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहाँ पर गुजरात दंगों को लेकर के राज खोलते हुए नजर आएंगे? क्या अपनी, अपना झूठ वो कबूलते हुए नजर आएंगे? सच सबको, सबके सामने ला पाएंगे? ये तमाम सवाल अभी भी बने हुए हैं। बहरहाल आप इस पूरे मामले पर क्या सोचते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए SPN9news।